कार्यक्रम देख रहे हमारे सभी दर्शकों को सुषमा का प्यार भरा नमस्कार। दर्शकों, कोई भी व्यक्ति जब अवसाद से ग्रसित होता है तो उसके अंदर बहुत सी छोटी मोटी प्रवृत्तियाँ जन्म लेती हैं। ये प्रवृत्ति जब तक छोटी हो तब तक तो सही है, लेकिन जब ये आत्मघाती हो जाती हैं तब एक चिंता का विषय हो जाती हैं। आज फैमिली काउंसलिंग कार्यक्रम में हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे। हमारा आज का विषय है आत्मघाती प्रवृत्ति क्यों। दर्शकों, आज इस विषय पर चर्चा करने के लिए और हमारे सवालों के जवाब देने के लिए हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं शिवली श्रीवास्तव। आप मनोवैज्ञानिक सलाहकार हैं। शिवली जी, स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में। शिवली जी, जैसा कि हमारा आज का प्रश्न है कि आत्मघाती प्रवृत्ति क्यों, तो सबसे पहला प्रश्न जो मैं आपसे करना चाहूँगी वो ये है कि आत्मघाती प्रवृत्ति क्या है और किसी मनुष्य के अंदर ये कब और कैसे पहुँचती है?
जी। अम, आत्मघाती जो प्रवृत्ति होती है, अगर हम देखे जाए देखा जाए तो हर स ह सारे मनुष्यों में वो पाई जाती हैं।
जी।
ये बहुत ही सामान्य बात है कि एक आदमी अपने अ, मृत्यु के बारे में, अपने अ, के बारे में सोचता है।
हम्म हम्म।
और कई बार ऐसा भी हमने देखा गया है कि अगर हम कैज़ुअल अ, टॉक्स को हम देखते हैं, अगर हम अपने दोस्त यार के बीच में बैठे रहते हैं, हम ये बोलते हैं ज़रूर कि अरे! बहुत सारा प परेशानी हो रही है, काश मैं मर जाता।
हम्म हम्म।
मुझे कोई अ, और ये सब चीज़ें बहुत ही कॉमन हो जाती हैं अ, हमारे अ, कैज़ुअल कन्वर्सेशंस में।
बिल्कुल।
और कई बार ये भी देखा जाता है कि कब जब किसी की मृत्यु होती है तो हम हमें हमारी मृत्यु के बारे में भी सोच-विचार आने लगते हैं।
जी।
तो जो हमारे नॉर्मल थॉट्स होते हैं उसमें एक थॉट रहता है हमारे डेथ का।
हम्म हम्म।
लेकिन ये सुसाइडल थॉट तब बनता है जब हमको अ, सिर्फ़ और सिर्फ़ वही एक चीज़ हमारे लिए वो एक चारा बन जाता है और ये हमारी हम इस चीज़ पे ज़्यादा ऑब्सेस करने लग जाते हैं, हमारे लिए यही एक इकलौती चीज़ बन जाती है जो हमें मुक्त कर सकती है, तब वो थोड़ी हानिकारक हो सकती है हमारे मानसिक स्वास्थ्य के लिए और हमारे अ, वेल-बीइंग के लिए।
जी।
तो अगर देखा जाए आपने मुझसे पूछा कि मनुष्यों को कब होता है ये, तो इसका कोई एक पर्टिकुलर रीज़न नहीं होता है कि इसके कारण ये होता है।
हम्म हम्म। अच्छा।
जैसे अगर हमने देखा लास्ट ईयर कोविड के कारण बहुत से लोगों ने बहुत से लोगों की जॉब चली गई, बहुत से लोग घर पे बहुत सारा शोषण फेस किए हैं।
हम्म हम्म।
बहुत सी कठिनाइयों का हमने को हमने फेस किया है पूरी पूरी मनुष्य प्रजाति इन जनरल।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो उसमें क्या हो जाता है कि जब आपकी कोई एनवायरमेंटल चेंज हो जाती है, जो आपके आसपास के लोग, आसपास की आपकी जॉब, आपका खाना पीन खान पीन, आपका बहुत सी चीज़ें ऐसी जब चेंज हो जाती हैं तो भी हो सकता है कि आपको ये आत्मघाती थॉट्स प्रवृत्ति जो हैं, जो आपके सिम्टम्स हैं वो दिखने चालू हो जाते हैं।
हम्म हम्म। प्रवृत्ति जो है। हम्म हम्म। जी जी।
कई बार ऐसा होता है कि आपको कोई मानसिक रोग है जो आपको शायद जिसको आपका अवेयरनेस नहीं है, उसके कारण भी हो जाता है। कई बार ऐसे होता है कि आपकी परिस्थितियाँ इतनी ज़्यादा कठिन हो गई हैं जिससे आपको कोई वे आउट ही नहीं दिखता, कोई एक और एग्ज़िट नहीं दिखता है, तो उसके कारण आपको लगता है कि मैं उससे अच्छा मैं मर जाऊँ तो शायद मुझे शांति मिले।
हम्म हम्म। हम्म जी।
तो ये सारी चीज़ों के कारण हो सकता है कि आपको आत्मघाती प्रवृत्ति देखने को मिलेगी और ये जितना हम सोचते हैं उससे ज़्यादा कॉमन है।
जी।
बहुत ही आम बात है लोगों को आत्मघाती प्रवृत्ति होना।
जी।
तो हम लोग को जब ऐसा लगता है कि अगर हम इमेजिन करते हैं किसी को कि आत्मघाती प्रवृत्ति वाला इंसान किसी कोई एकदम आ, उनका हुलिया ठीक नहीं रहेगा या उनको उनके बाल नहीं बने होंगे या हम ऐसे इमेजिन करते हैं, लेकिन आ, अगर वो ज़रूरी नहीं है।
हाँ हाँ। जी। हाँ हाँ।
सबसे ज़्यादा सुलझे हुए दिखने वाले लोगों को भी आत्मघाती प्रवृत्ति हो सकती है।
जी।
और सबसे और ये इसका हम जो हम बोलते हैं कि ज़्यादा पैसे वालों को नहीं होता है, तो वो भी गलत बात है कि हर एक रिगार्डलेस ऑफ लोगों की कास्ट, लोगों का religion, gender, socio economic status, उनका ये सब चीज़ों के परे सबको होता है ये।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा।
बड़े से लेके बूढ़े तक के, छोटे बच्चे से लेके किसी जवान से, सबको होता है ये।
सबको हो सकता है।
और इसको हमको जानना बहुत ज़रूरी है कि ये सबको होता है।
जी। अ, शिवली जी, अ, अभी हम जब बात कर रहे थे तो सुसाइड के बारे में भी बात कर रहे थे। एक और पक्ष देखा गया है कि जो या तो सुसाइड कर लेते हैं या फिर अपने आप को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, जिनको हम एनएसएसआई के कैटेगरी में भी रखते हैं।
जी।
तो इन दोनों में क्या फ़र्क है? इन दोनों विचार रखने वालों में क्या फ़र्क है?
हम्म जी, एनएसएसआई का मतलब होता है non suicidal self injurious. NSSI का मतलब ये देखा जाएगा कि कई बार ऐसा होता है, जैसे मैं आपको बता रही थी कि अगर मैं आपको एक एग्जांपल दूं, हम कोई खाना खाते हैं, वो पाचन होता है और हमारा मोशन से हमारा निकल जाता है।
जी।
कई बार ऐसा होता है कि हम खाना खाते हैं और जो पेट में गड़बड़ी या पाचन की कोई गड़बड़ी के कारण हमारे मोशंस ठीक नहीं होते हैं।
पाचन क्रिया है। जी जी।
इसको हम बोलते हैं रेगुलर डाइजेशन और इरेगुलर डाइजेशन, है ना।
हम्म हम्म।
सिमिलरली हमारा इमोशंस के साथ भी सेम होता है कि कभी कभार ऐसा होता है कि हम कोई चीज़ इमोशन फील कर रहे हैं, वो चीज़ हम या तो किसी अच्छे तरीके से उसको कम्युनिकेट नहीं कर पाते, उसको भाव को हम अ, दिखला नहीं पाते हैं।
जी। हम्म हम्म।
कई बार ऐसा हो जाता है कि अगर हम कोई भाव व्यतीत कर रहे हैं किसी को, तो सामने वाला उसको ठीक तरीके से अब्ज़ॉर्ब या उसको रिएक्ट नहीं कर पाते हैं। तो उसके कारण कई बार होता है कि हम इस टर्म को बोलते हैं इमोशनल डिसरेगुलेशन, कि अगर हमारा रेगुलर इमोशंस हम समझ रहे हैं कि हमको कोई चीज़ महसूस हो रही है और हम उसको समझा पा रहे हैं, व्यक्त कर पा रहे हैं, वर्सेस अगर हम नहीं कर पाते हैं, तो कई बार ऐसा होता है कि जब इमोशनल डिसरेगुलेशन या इमोशनल स्ट्रेस के कारण हम अ, बहुत सी अनहेल्दी कोपिंग से हम अ, का सहारा लेते हैं।
अच्छा। हम्म हम्म। हम्म जी। हम्म हम्म।
अनहेल्दी कोपिंग ये होता है कि जैसे अगर हम गुस्से में आकर अपना सर को अ, किसी दरवाजे से या किसी अ, दीवार से ठोक दिए, हम अपने हाथ को किसी फर्नीचर पे मार दिए, हम अपना अ, अ, हम अपने आप को अ, किसी चीज़ से काट लिए, अ, या हम अपने आप या हम अम, अ, कोई प्रकार का कोई चीज़ का सेवन कर दिए, जैसे हम हम अपने अल्कोहल या अ, जितने भी सब्सटेंसेस हैं, धूम्रपान हो गया, ये सारी चीज़ों का सेवन भी हमारा स्ट्रेस को हटाने के लिए होता है।
हम्म हम्म हम्म। जी।
ये हमारा इमोशनल, इसका अगर हम रूट्स देखेंगे तो इमोशनल डिसरेगुलेशन के कारण ही आता है।
ओके। अच्छा।
तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो सेल्फ हार्मिंग होती हैं, आपकी बॉडी हार्म हो रही है लेकिन उसमें सुसाइड का इंटेंशन नहीं रहता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
उससे आ, वो ये अगर आप किसी सेल्फ हार्मिंग पर्सन से पूछेंगे तो वो बोलेंगे कि नहीं मुझे मरना नहीं है, बट मुझे ये सब चीज़ों से जो रिलीज़ मिलता है वो मुझे अच्छा लगता है। अब उसी समय पे ये ऐसा हो सकता है कि जब इस एनएसएसआई के स्टेज में है पर्सन तो वो आगे चल के सुसाइड भी कर सकता है, ऐसा हो सकता है, लेकिन हंड्रेड परसेंट ये नहीं बोल सकते कि यही होगा।
अच्छा। हम्म हम्म।
कई बार ऐसा हो जाता है कि जब हम जब इस स्टेट में है पर्सन तो हम उनको अगर अपने दोस्त, मनोवैज्ञानिक और ये सब मिलकर अगर उनको हम हेल्प कर दें तो वो वापस ऐसी श्रेणी में आ सकता है जब वो ऐसा ना करें।
अच्छा। हम्म हम्म।
तो ये समय पे ये भी बहुत ही बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीम सिचुएशन है, लेकिन इसको हम रोक सकते हैं। और सुसाइड, अगर सुसाइडल थॉट्स रहते हैं उसमें आपका उसमें हमको तीन दो तीन चीज़ें देखनी पड़ती हैं।
हाँ हाँ।
पहली चीज़ होती है कि फ्रीक्वेंसी, वो पर्सन कितने फ्रीक्वेंट इस विचार के बारे में सोच रहे हैं, और दूसरा होता है हमारा अ, कितना टाइम से देख रहे हैं, ड्यूरेशन होता है कि कितने टाइम से इसके बारे में सोच रहे हैं, और अ, वो टाइम और फ्रीक्वेंसी या तो टाइम के साथ बढ़ जाती है या कम भी हो सकती है।
ठीक है। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
तीसरी चीज़ होते हैं हम देखते हैं एक्शनेबिलिटी, कि ये सब जो सिर्फ थॉट्स हैं कि इस थॉट्स में हमने एक्चुअल में कोई कोई स्टेप्स भी उठाए हैं।
अच्छा।
तो कई बार ऐसा होता है कि फ्रीक्वेंसी अगर हम देखें तो हर पर्सन को थॉट्स आते हैं, लेकिन वो ड्यूरेशन देखेंगे तो कई बार ज़्यादा आते हैं, कई बार कम आते हैं और ये हमारे स्ट्रेस के हिसाब से हो सकता है।
हुँ, हुँ। ठीक बात है। हुँ, हुँ।
एक्शनेबिलिटी में हम ये देख सकते हैं कि अम, कोई अगर ये चीज़ को आ, कर रहा है तो वो क्या प्लान कर रहा है। कई लोग पूरा प्लान करते हैं कि मैं ये करूँगा, फिर ये करूँगा, फिर ऐसा होगा।
हुँ, हुँ।
कई बार लोग बस गूगल करके चीज़ों को देख के छोड़ देते हैं।
अच्छा।
तो ये सारी चीज़ों को हम समझना चाहिए, ये एक पूरा एक स्पेक्ट्रम रहता है, एक रेंज रहता है, उसमें लोग आगे पीछे कई बार झूलते रहते हैं परिस्थिति के हिसाब से।
हुँ, हुँ। अच्छा, जैसे अभी अभी आपने बात की कि दोस्तों को, परिवार को सँभालना चाहिए, समझना चाहिए और आपने ये भी कहा कि अ, कोई व्यक्ति ऐसा दिखेगा नहीं कि बाल बिखरे हुए हैं या ड्रेस उसका अजीब टाइप का है, आप नहीं पहचान सकते।
हम्म। हाँ। बिल्कुल।
तो फैमिली या फ्रेंड्स कैसे पहचानें कि अ, इस बच्चे के अंदर या इस व्यक्ति के अंदर आत्मघाती प्रवृत्ति जो है पनप रही है?
हाँ जी। तो अम, अगर मैं आपको इसकी बात करूँ, मुझे I think ये सबसे ज़्यादा ही कोर चीज़ जो होती है कि अगर हम अपने फैमिली, हमारे दोस्तों के साथ ऑनेस्ट कम्युनिकेशन अगर हम रखें, वो सबसे पहली चीज़ होती है कि जो भी चीज़ फ़ील हो रही है वो आप आराम से अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकें।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा।
ये चीज़ अ, सबसे ज़्यादा बेसिक चीज़ होती है, क्योंकि कई बार क्या होता है सुसाइड जिस अ, जिस स्कूल ऑफ थॉट से मैं बिलोंग करती हूँ, अ, उसमें हम लोग ये बिलीव करते हैं कि सुसाइड जो होती है वो एक प्रकार का आपका हेल्पिंग या एक कॉल फॉर हेल्प हो सकता है कि अगर आपके ज़िंदगी में बहुत सी चीज़ें नहीं अच्छी चल रही हैं, बहुत ही नॉर्मल चीज़ है कि आप अपने सुसाइड के बारे में सोचेंगे।
हुँ, हुँ। हुँ।
जैसे फॉर एग्जांपल अगर कोई पर्सन डिवोर्स के साथ फेस कर रहा है या अनएम्प्लॉयमेंट फेस कर रहा है या आपके फैमिली में कठिनाई हो रही है, तो ये बहुत ही आम बात है कि आप सुसाइड के बारे में सोचेंगे।
हुँ, हुँ।
तो आ, हमको पहले रीज़न समझने की कोशिश करना है कि अगर कोई पर्सन के साथ ऑलरेडी बहुत सी प्रॉब्लम्स झेल रहे हैं तो ऐसा हो सकता है कि वो इसके बारे में सोच रहे हैं।
जी।
और अगर हम रिसर्च की बात करें तो यूजुअली लोग बोलते हैं कि ये सब के बारे में बात नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये सब के बारे में बात करेंगे तो हमको शायद उनको आइडिया दे रहे हैं।
हुँ, हुँ।
वो बल्कि बहुत ही बड़ा मिथ है।
अच्छा।
अम, सबसे ज़्यादा हमको ये सब के बारे में बात करनी चाहिए इस समय पे, क्योंकि अम, हम फिर ये सबसे एक हेल्दी डायलॉग, हेल्दी कम्युनिकेशन चालू कर रहे हैं कि ये सारी चीज़ें सबके साथ होती हैं और हमें इस सारी चीज़ों को रोकथाम करने के लिए हम आ, बात कर रहे हैं।
हुँ, हुँ। जी।
um, अगर हम सिम्टम्स की बात करें तो सिम्टम्स में देखा जाएगा कि अगर उनकी जो डेली, अगर जैसे मैंने बोला कि उनके साथ कोई बड़ी कोई प्रॉब्लम हो रही है तो there is a huge possibility कि उनके साथ कुछ अ, ये सारे थॉट्स आएँगे, नकारात्मक थॉट्स आ सकते हैं।
हुँ, हुँ।
दूसरा चीज़ हो सकता है कि अगर उनकी जो डेली चीज़ें हैं जिनसे उनको खुशी मिलती थी, जैसे अगर उनको घूमने-फिरने में खुशी मिलती थी या उनको कोई अ, कोई काम करने में रुचि होती थी, वो अगर अचानक से बंद हो गई हो या कम हो गई हो, वो दूसरी चीज़ हो सकती है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तीसरा हो सकता है कि अगर अचानक से वेट गेन या वेट लॉस हो जाए, कोई रीज़न के कारण, अगर आपके स्लीप में, आपके एनर्जी लेवल्स में, आपके भूख में, ये सब में, एपेटाइट में जो चीज़ों की अ, या तो एकदम बढ़ जाना या एकदम कम हो जाना, एकदम ड्रास्टिकली अ, वो अगर हो जाए तो वो एक सिम्पटम है।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
अचानक से नकारात्मक थॉट्स बहुत ज़्यादा आना और उसको कोप करने की क्षमता ना होना, वो एक थॉट्स अ, सिम्पटम है।
हुँ, हुँ।
तो ये सारे सिम्पटम्स को हम ध्यान दे सकते हैं। आप एज़ अ फैमिली और फ्रेंड आप शायद उसको कुछ ठीक नहीं कर सकते।
हुँ, हुँ।
कभी भी ये चीज़ हमको जानना चाहिए कि कभी भी कोई भी सुसाइडल थॉट को कोई फिक्स नहीं कर सकता।
अच्छा।
हम किसी को फिक्स नहीं कर सकते, ना हम किसी से कुछ काम करा सकते हैं। बस हम ये कर सकते हैं कि as a family, as a friend हम ये बोल सकते हैं कि मैंने ये नोटिस किया है कि आपके साथ ये सब चीज़ें हो रही हैं, क्या ये सही हैं और क्या हम इसके बारे में बात कर सकते हैं?
हुँ। हुँ, हुँ।
ये चीज़ हम कर सकते हैं जो बहुत से लोग चूक जाते हैं करने में।
हुँ, हुँ। अच्छा अ, एक चीज़ और देखी गई है कि अवसाद से ग्रसित व्यक्ति भी जो है वो आत्मघाती प्रवृत्ति लेकर आगे बढ़ता है और कई बार ऐसी सिचुएशन आ जाती है जिसके अ, वजह जैसा कि आपने ही कहा कि कुछ उसके साथ ऐसा हो गया जिसकी वजह से वो आत्मघाती प्रवृत्ति अपना लेता है।
जी। हुँ।
तो अ, क्या अवसाद और आत्मघाती प्रवृत्ति दोनों साथ चलने वाले दो विचारधाराएँ हैं या फिर ये दोनों अलग-अलग विचारधाराएँ हैं?
अम, अगर मैं आपको क्लिनिकल टर्म्स में बताऊँ तो जो क्लिनिकल डिप्रेशन जिसको आप अ, अवसाद बोल रहे हैं, क्लिनिकल डिप्रेशन का एक सिम्पटम ज़रूर होता है जिसमें हम सेल्फ हार्म या सेल्फ इंजरी करते हैं या आप जो जिसको बोलते हैं आत्मघाती विचार रखना, ये होता है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
लेकिन ये एक मेन सिम्पटम नहीं होता है।
अच्छा।
ऐसा हो सकता है कि जिनको डिप्रेशन है, क्लिनिकल डिप्रेशन है, अ, उनको आत्मघाती विचार आते हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है।
हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा।
कई अ, जिस जिनको हम बोलते हैं म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, वो ज़रूरी नहीं है। कई बार ऐसा भी होता है जिनको डिप्रेशन के सिम्पटम्स हैं, लेकिन उसके साथ एक और सिम्पटम है जिसमें उनको सुसाइडल आइडिएशन है अ, या आत्मघाती अ, विचार हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
अ, कई बार ऐसा भी हो सकता है कि अ, आपकी परिस्थितियाँ आपको ऐसा कर देती हैं कि और कुछ नहीं होता है। और अगर हम एक सोशियोलॉजी एंगल से देखें, अभी तो मैं आपको साइकोलॉजी एंगल से बता रही थी, अगर हम सोशियोलॉजी एंगल से भी देखें, कई बार ऐसा होता है कि जब हम सुसाइड की बात करते हैं तो वो एक सोशल अ, सोशल चीज़ भी होती है।
हुँ, हुँ। हुँ।
जैसे कि कई बार अ, जैसे हम हमारा बहुत सालों पहले होता था कि सती प्रथा जो होती थी या हमारे बहुत सा अ, अभी भी बहुत देखा जाए कि अगर किसी अ, स्पाउस की डेथ हो जाती है, किसी के अम, स्पाउस की डेथ होने के बाद आपकी वो विचारधारा बढ़ जाती है कि अब इनके अग अ, इनके साथ में इनके बगैर मैं कैसे जीऊँगा या जीऊँगी।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म।
तो ये वाली चीज़ों को भी हम देखते हैं कि अ, हमको ये सारी चीज़ों को भी मद्देनज़र रखते हुए बोलना रहता है। जैसे कई बार ये भी अगर हम देखें कि फार्मर सुसाइड अगर होते हैं तो वो बहुत बार देखा गया है इसीलिए होते हैं क्योंकि जो ग- अ, फार्मर को जो हेल्प मिलनी चाहिए वो नहीं मिलती है, तो वो बोलते हैं कि मेरा जो कर्ज़ा है वो मेरे मृत्यु से हो सकता है क्योंकि उसके बाद उनको जो अ, ग्रांट मिलती है गवर्नमेंट से।
हम्म। हम्म।
तो ये सारे चीज़ों को भी हमको मद्देनज़र रखना चाहिए कि ये एक सिर्फ़ मानसिक रोग नहीं है, ये एक सोसाइटी का भी हमको सोसाइटी को भी दर्शाता है।
तो एक त्वरित निर्णय जो है वो एक उस व्यक्ति के साथ लिया गया कारक भी हो सकता है।
हाँ। हुँ। बिल्कुल।
ठीक समय हो चला है ब्रेक का। दर्शकों जुड़े रहिए हमारे साथ, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
हमारा प्रदेश छत्तीसगढ़, जो कि संपन्न है अपनी लोक कला, संस्कृति और पारंपरिक गीत संगीत से, और ये खजाना आप तक लाते हैं दूरदर्शन और आकाशवाणी। इस बेशकीमती धरोहर को देखिए और सुनिए दूरदर्शन और आकाशवाणी से।
सात सुरों के मिलने से बनता है संगीत, मन के भाव को शब्द मिलने से सजता है संगीत। दूरदर्शन और आकाशवाणी को बनाएँ अपना मीत। बहे जहाँ भक्ति की अविरल धारा, सजे जहाँ लोकगान की परंपरा, जहाँ गूंजे फिल्मी गीत संगीत की मधुर वाणी। तो बस देखते रहिए दूरदर्शन, सुनते रहिए आकाशवाणी।
कार्यक्रम में स्वागत है आपका ब्रेक के बाद। दर्शकों, हम आज बात कर रहे हैं फैमिली काउंसलिंग कार्यक्रम में आत्मघाती प्रवृत्ति क्यों। हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं एक्सपर्ट के रूप में शिवली श्रीवास्तव। शिवली जी, ब्रेक में जाने से पहले हम आपसे प्रश्न किए थे कि फैमिली मेंबर या कोई फ्रेंड कैसे पहचाने कि हमारे एक साथी को ये आत्मघाती प्रवृत्ति जो है ये आ रही है उसके अंदर।
हुँ।
शिवली जी।
जी। अम, अगर देखा जाए तो अम, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके कोई दोस्त या कोई भी आपके पहचान के उनको ऐसी अ, फीलिंग्स आ रही हैं।
हम्म।
हमारे इंडियन कल्चर में हमने ये देखा है कि जभी भी कोई पर्सन अपना अंदर की कोई विचार अ अ, कम्युनिकेट करता है या ब- अ, दर्शाता है, बहुत बार ऐसा होता है कि हम उसका मज़ाक उड़ाकर उनको छोड़ देते हैं।
अच्छा।
या बहुत बार हमने ये भी देखा है कि जब ऐसी कोई बात करता है तो लोग उनको ल- लाइटली बात करते हैं कि अरे ये तो बस एक थॉट है, ये तो एक फ़ेज़ है, तू ठीक हो जाएगा, चलो कोई बात नहीं।
हम्म हम्म
तो ये चीज़ करना अ, सबसे पहले मैं आपको बोलूँगी हमको पहले जानना है कि हम क्या ना करें।
हम्म
तो ये चीज़ करना बहुत ही हानिकारक हो सकती है क्योंकि उससे क्या होता है कि हम अ, उनकी बातों को सीरियसली नहीं ले रहे हैं।
हम्म।
तो अगर कोई चीज़ ये बार-बार या एक बार भी बोल रहा है तो हम एक बार उनसे कंफर्म करें कि क्या वो जोक में बोल रहे थे, क्या वो एक्चुअली ये महसूस कर रहे हैं, ये चीज़ जानना है। और कई बार ऐसा भी हो जाता है कि जो पर्सन ये महसूस कर रहा है वो भले जोक में बोल रहा है, लेकिन वो चाहते हैं कि कोई उनसे आकर ये सब के बारे में बात करे और उसको अ, समझने की कोशिश करे।
हम्म हम्म
तो अम, अगर मैं आपको एक अ, एक एग्जांपल दूँ, आपने अ, प्याज़ देखा है? प्याज़ के जो लेयर्स होते हैं, तो सबसे पहला जो एकदम मेन जो रहता है वो हमारा मेन लेयर रहेगा कि ये अ, किसी प्रकार का इमोशनल डिस्ट्रेस हो गया।
जी जी। हम्म हम्म।
उसके ऊपर एक लेयर आ, आ जाती है कई बार कि हेल्पलेसनेस की, कि मैं कुछ कर, कुछ नहीं कर पा रहा हूँ इस इमोशनल इरेगुलेशन को ठीक करने के लिए।
हम्म हम्म। हम्म।
फिर उसके ऊपर एक लेयर आ जाती है कि अगर मैं मदद माँगता हूँ तो मैं कम्युनिकेट कैसे करूँ, वो लाचार लाचारता, लाचारी, सॉरी, वो लाचारी जो आ जाती है।
बिल्कुल। हाँ, लाचारी। हाँ। जी।
फिर आ जाती है कि अगर मैं ये चीज़ों को व्यतीत करूँ तो आगे लोग क्या सोचेंगे, वो मुझे एक्सेप्ट कर पाएंगे कि नहीं।
हम्म हम्म
तो उससे क्या होता है, एक आइसोलेशन आ जाता है।
हम्म
फिर एक लेयर आ जाता है कि ये सिर्फ मेरे साथ हो रहा है।
हम्म।
फिर एक लेयर, यानी ये लेयर बाय लेयर चीज़ें बढ़ती जाती हैं।
जी।
और ये चीज़ को हमको समझने की कोशिश करना है कि ये एक हाँ या ना का जवाब नहीं है। हम अगर मैं आपसे पूछूंगी कि आपको सुसाइडल थॉट्स आ रहे हैं तो आप हाँ या ना नहीं बोल सकते इसका, क्योंकि उस समय पे ऐसा हो सकता है कि इतनी सारी चीज़ें आपके अंदर में चल रही हैं कि आप हाँ या ना बोल ही नहीं सकते।
हम्म हम्म बोल ही नहीं सकते, बिल्कुल सही।
तो इस चीज़ को हमको समझना है कि ये एक बहुत ही लेयर्ड चीज़ है और उसको बहुत ही सेंसिटिविटी के साथ झे- आ, आ, उसको एड्रेस करते हैं।
हम्म हम्म।
उसको कोई भी प्रकार का शेम, कोई भी प्रकार का गिल्ट, कोई भी प्रकार का फियर, ये सब चीज़ नहीं बता सकते।
हम्म हम्म
अगर मैं इसके बारे में थोड़ा और विस्तार से बता सकूं, फियर ये हो सकता है कि अगर तूने ऐसा बोला तो मैं तुम्हारे पेरेंट्स को या तुम्हारे स्पाउस को या किसी को मैं बता दूंगा या तुम्हारे ऑर्गेनाइजेशन को बता दूंगा, वो तुम्हारे से अब डील करेंगे।
अच्छा। हम्म।
दूसरा ये हो सकता है कि जो गिल्ट है कि अम, अम, अ, तुम्हें ही ऐसा क्यों हो रहा है, बाकी सब लोगों के साथ तो ये है, सिर्फ तुम्हें ही अ, ये क्यों है, है ना?
ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है? सही है, हाँ।
तो अ, उससे एक हम प्रकार का एक गिल्ट देते हैं उनको कि अरे ऐसे कैसे तुम, उससे क्या होता है कि जो आदमी जो इस चीज़ से जूझ रहा है उसको ये महसूस होता है कि मुझे ऑलरेडी वो लेयर्स की मैं जो बता रही हूँ ये सब तो हो ही रहा है, लेकिन अब मुझे इसका भी एक लेयर है कि मुझे ऐसा क्यों हो रहा है और या मुझ में ही कोई दिक्कत है कि जो ये हो रहा है।
हम्म। हम्म।
इसीलिए मैं स्टार्टिंग में ये बोली कि ये सबके साथ होता है, ये बहुत नॉर्मल है।
हम्म हम्म।
तीसरा चीज़ जो हो जाता है, जो सबसे ज़्यादा हानिकारक हो जाता है, शेम।
हुँ, हुँ।
शेम यानी कि तुम अपने परिवार वालों के बारे में नहीं सोच रहे, तुम अपने करियर के बारे में नहीं सोच रहे, तुमको क्या दिक्कत हो सकती है, तुम तो इतने सुलझे हुए दिखते हो।
हुँ, हुँ।
इससे हम लोगों को शेम करने के लिए आ जाते हैं कि अम, अरे तुम्हारे साथ क्या प्रॉब्लम है, देखो मेरी प्रॉब्लम तो ये ये है, उसके बाद भी मैं ये सब कर रहा हूँ। तो वो एक कंपैरिजन हो जाता है, वो एक शेम हो जाता है, जिससे आदमी को और बुरा लगता है उनकी करंट परिस्थिति पे।
हाँ, हाँ। हुँ।
तो ये चीज़ को अगर हम ना करें तो परिवार, और ये चीज़ सबसे ज़्यादा परिवार और दोस्तों के बीच में होती है, तो इसीलिए मैं सोच रही थी कि ये सब चीज़ ना करें और एक ऑनेस्ट कम्युनिकेशन करें।
हुँ, हुँ। तो शिवली जी, आपने तो देखिए आपने बताया कि पहचाने कैसे और उनको अ, सँभालें कैसे।
हाँ जी।
लेकिन जब सँभालने की बात आती है तो फिर हम उनसे ऐसा क्या बोलें जिसकी वजह से वो ये प्रवृत्ति जो उनके अंदर आ रही है उससे वो निजात पा जाएँ?
हम्म। हाँ जी। तो अम, अगर मैं आपको ये बोलूँ कि अम, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल आपको मैं ये बोलूँ कि आप आपको अगर बुखार होता है, तो बुखार के कितने सारे रीज़न होते हैं और ऐसा नहीं है कि हमको ज़िंदगी में सिर्फ़ एक बार बुखार आएगा और उसके बाद कभी नहीं आएगा, है ना?
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
सिमिलरली सुसाइडल थॉट्स भी इसी प्रकार के होते हैं। अगर किसी को सुसाइडल थॉट कोई आ रहा है, तो वो ऐसा हो सकता है कि वो उस समय के लिए आ रहा है, बहुत सारी परिस्थितियों के कारण आ रहा है। कई बार ऐसा हो सकता है कि वो एक मानसिक इलनेस है ही नहीं, बहुत से सिचुएशनल चीज़ों के कारण आ रहा है, है ना? और अगर इससे आप ठीक से कोप करके आगे बढ़ गए तो ऐसा नहीं बोल सकते कि आगे चल के कभी नहीं आएगा।
हुँ, हुँ।
तो अगर जो अगर हम लोग जो बोलते हैं कि मानसिक लाइक मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल से एक ऐसा सर्टिफिकेट लाओ कि आपको कुछ नहीं होगा इसके बाद, तो वो एक प्रकार से मिथ है, क्योंकि ऐसा हम कभी भी बिलीव नहीं कर सकते।
हुँ, हुँ। हुँ।
अगर आपके कोई दोस्त को आपको ऐसा दिख रहा है कि उनको ये सारे विचार आ रहे हैं, तो हमको पहले ये जानना है कि इसको हम क्योर नहीं कर सकते। तो अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो आप उनसे बात कर सकते हैं इसके बारे में कि सुसाइड के बारे में हम एक हेल्दी कॉन्वर्सेशन करें। ये नहीं कि अरे जैसे अभी लास्ट ईयर सुशांत सुशांत सिंह राजपूत की सुसाइड के बारे में कितने प्रकार के कॉन्वर्सेशंस हुए कि अरे वो तो बहुत रिच थे, सक्सेसफुल थे, फिर कैसे?
हुँ, हुँ।
तो ये सब के बारे में हमको एक हेल्दी डायलॉग हमारे दोस्तों में और हमारे परिवार में लाना ज़रूरी है कि ये होता है और ये एक प्रकार का हमारी रियलिटी है, रियलिटी ऑफ लाइफ है, तो ये ज़रूरी है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
दूसरा है अगर हम हम उनको एक नॉन जजमेंटल स्पेस दें।
हुँ, हुँ।
नॉन जजमेंटल स्पेस है कि यानी आप कोई भी प्रकार के विचार को आराम से बिना आ, किसी शर्म से व्यतीत कर सकते हैं और आपको सामने वाला उस थॉट्स प्रोसेस के लिए आपको जज नहीं करेंगे कि तुम ऐसे क्यों बोल सकते हो।
अच्छा। हुँ, हुँ।
तीसरी चीज़ ये है कि हम उनसे पूछें कि उनको हमारी क्या मदद चाहिए है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
ये ना अज़्यूम करें कि सामने वाला आपको बता रहा है उनको फिक्स करने के लिए, जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि कई बार ये हो सकता है कि उनको बस एक कंपेनियन चाहिए जो उनकी ये सब बातें सुन रहा हो और उससे कुछ उससे उनको अ, अ, उनसे उनको एक प्रकार की मदद होती है जो आपको एक लिसनिंग ईयर मिल जाए।
अच्छा। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो हम उनको अगर वो स्पेस प्रोवाइड कर सके कि आपको जो महसूस हो रहा है वो बहुत ही नॉर्मल है, हम इसके बारे में बात कर सकते हैं।
शिवली जी, अब कार्यक्रम में वक्त हो चला है विदा लेने का, तो चलते-चलते एक आखिरी प्रश्न आपसे बहुत ही छोटे रूप में जानना चाहूँगी कि आपने अभी बात की मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स की।
हुँ।
अवसाद भी बहुत प्रकार के होते हैं, बहुत सारी विचारधाराएँ मन में पनपती हैं, तो कितने प्रकार के मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स होते हैं और हमें किन किस अवसाद के कारण किस व्यक्ति के पास जाना चाहिए?
हाँ जी। अम, अगर हम देखें तो साइकियाट्रिस्ट्स होते हैं जो मेडिकल डॉक्टर्स होते हैं, जिन्होंने अपनी साइकियाट्री की पढ़ाई की रहती है MBBS plus MD.
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। Okay.
MD is आपका सुपर स्पेशलाइजेशन रहता है।
ओके। हुँ, हुँ।
अम, जिसमें उनको साइकियाट्री पढ़ते हैं।
हुँ, हुँ।
Then psychologist जो होते हैं वो यूजुअली एक बैचलर्स करते हैं या बीएससी या बीए और एक उसके साथ मास्टर्स करते हैं अ, जो काउंसलिंग क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट बोलते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
अ, कई साइकोलॉजिस्ट जो होते हैं वो एमफिल और पीएचडी भी करते हैं।
अच्छा।
तो एक मिनिमम रिक्वायरमेंट एक किसी डॉक्टर के पास जाने का होता है अगर उनने एमडी साइकियाट्री करी हुई है या अगर कोई भी डॉक्टर एमबीबीएस जो किए हुए हैं, जो रजिस्टर्ड हैं, उनके पास जा सकते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
साइकोलॉजिस्ट में होता ऐसा होता है कि मास्टर्स एक मिनिमम क्राइटेरिया रहता है।
हुँ, हुँ।
अगर आपके पास मास्टर्स नहीं है, अगर आप डिप्लोमा लेके या कोई सर्टिफिकेट कोर्स लेके बोलते हैं कि मैं साइकोलॉजिस्ट हूँ, तो आप उनके पास मत जाइए क्योंकि उनके पास ज्ञान नहीं रहता है इस चीज़ों का करने का।
अच्छा।
अगर आप किसी साइकियाट्रिस्ट या साइकोलॉजिस्ट के पास जा रहे हैं इसकी मदद लेने के लिए, आपको उनकी भी विचारधाराएँ जानना ज़रूरी रहता है।
हुँ, हुँ। जी।
तो ये बहुत ही नॉर्मल चीज़ होती है अगर हम जाकर उनको पूछ सकते हैं कि आप सुसाइड के बारे में क्या सोच रहे हैं, या आजकल बहुत से डिजिटल मीडिया में बहुत से साइकोलॉजिस्ट, साइकियाट्रिस्ट अपना खुद का इंस्टाग्राम अकाउंट या खुद का ऑनलाइन प्रेजेंस देते हैं जिसमें वो ये चीज़ों के बारे में बात करते हैं। तो उससे हमको ऑलरेडी ज्ञान रहता है कि ये चीज़, ये पर्सन जो है वो इस चीज़ों को समझ सकता है।
हुँ, हुँ।
क्योंकि कई बार ऐसे बा ऐसे भी मेरे पास क्लाइंट्स आए हैं जो पहले किसी मनोवैज्ञानिक के पास गए हैं जो उनको डांट कर भेज दिए कि तुम ऐसे कैसे कर सकते हो।
अच्छा।
तो ये चीज़ों को हमको जानना ज़रूरी है कि हम जो जो हमारे साथ हो रहा है वो चीज़ के लिए हम सेंसिटिव रहें।
एक साइकोलॉ साइकोलॉजिस्ट और साइकियाट्रिस्ट का बहुत बड़ा रोल होता है किसी भी व्यक्ति को बचाने में और अवसाद से निकालने में।
जी।
शिवली जी, आप हमारे स्टूडियो में आई, आपने हमारे दर्शकों को इतनी अच्छी जानकारी दी, उसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
जी। Thank you.
दर्शकों, आत्मघाती प्रवृत्ति क्यों, फैमिली काउंसलिंग कार्यक्रम में आज हम इस विषय पर बात कर रहे थे और जो निचोड़ सामने आया वो ये था कि किसी भी तरह से यदि आप इस प्रवृत्ति से गुजर रहे हैं तो एक हेल्दी कम्युनिकेशन अपने परिवार के साथ, अपने दोस्तों के साथ बनाएं और इस परिस्थिति से उबर जाएं। इसी वक्तव्य के साथ कीजिए अगले कार्यक्रम की थोड़ी सी प्रतीक्षा, थोड़ा सा इंतजार और स्वीकार कीजिए हमारा नमस्कार।